ये रहा फीटल का हेड पोर्शन, ये रहा फीटल का हार्ट, ये देख कर राइट साइड में आप हार्ट देख सकते हैं और लेफ्ट साइड में जो आप कर्सर दिख रहा है ये है अम्बिलिकल कॉर्ड। ऐसी काफ़ी जानकारियाँ हमें Ultrasound Machine से मिल पाती है। तो चलिए देखते हैं एक ओवरव्यू ऊपर ऊपर से कि एक अल्ट्रासाउंड की मशीन कैसे दिखती है, उसमें क्या प्रोब्स रहते हैं और किस प्रकार से ये हम उपयोग में लाते हैं। ये मशीन पोर्टेबल वर्जन का है, तो मतलब एक जगह से दूसरे जगह तक लेके जाके हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। मूवेबल मतलब जिस इंस्टीट्यूट के लिए रजिस्टर है वही इंस्टीट्यूट के प्रीमाइसेस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं, उसके बाहर नहीं। ये जो बटन है ये ऑन ऑफ और स्टैंड बाय का बटन है। और इसके बाद जो हम देखते हैं ये मल्टी फंक्शन buttons है, ये जैसे जैसे हम लोग मोड चेंज करेंगे तो स्क्रीन में वो वैसा उसका डिस्प्ले आएगा, तो उस हिसाब से मोड के हिसाब से इसका फंक्शन चेंज होता जाएगा। ये जो one two three four five multi functions की है, इसका अलग अलग मोड्स में अलग अलग फंक्शन रहेगा। अब आता है U one, U two, U three buttons. ये यूज़र कस्टमाइजेबल बटन है जो यूज़र के हिसाब से हम लोग चेंज कर सकते हैं। स्कैन को चेक इनबिल्ट ट्यूटर है, इस बटन से हम लोग उसको एक्सेस कर सकते हैं। जो लेफ्ट में बटन है ये टीजीसी है, टाइम गेन कॉम्पनसेशन, इसमें आप डेप्थ वाइज गेन को कॉम्पनसेट कर सकते हैं। ये पेशेंट का बटन दबाने से आप पेशेंट की डिटेल्स एंटर कर सकते हैं। probe का बटन probe सिलेक्शन के लिए है। उसके बाद अगर आप मेजरमेंट्स लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको रिपोर्ट वाला बटन दबाना पड़ेगा और पेशेंट का स्टडी एंड करने के लिए एंड एग्जाम आपको दबाना पड़ेगा। ये जो गेन का बटन है ये गेन कंट्रोल के लिए है, इससे आप गेन एडजस्ट कर सकते हैं। एम मोड से आप एम मोड एक्सेस कर सकते हैं। पी डब्ल्यू दबा के पल्स वेव एक्सेस कर सकते हैं। सी एफ कलर फ्लो मोड के लिए, बी ब्राइट मोड के लिए। अब ये नॉब जो है ये जूम और डेप्थ एडजस्ट करने के लिए आपको यूज करना पड़ेगा। कोई भी इमेज को फ्रीज और डिफ्रीज करने के लिए ये बटन इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसमें और दो डुअल और क्वाड buttons रहते हैं। उसके बाद पी वन पी टू रहता है जिसमें आप प्रिंटर जो है एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये सामने जो सेट बटन है ये अगर कुछ सेट करना है उसके लिए, ये बॉडी पैटर्न सिलेक्शन के लिए बॉडी बटन, ये मेजर मेजरमेंट्स के लिए, क्लियर कुछ टेक्स्ट क्लियर करना है उसके लिए, और उसके बाद कर्सर जो है जहाँ पे आप कर्सर लेके जाना है उसके लिए। मोस्टली एम मोड में हम कार्डियक के चीज़ें करते हैं। अगर आपको कहीं फ्लो मेजर करना है तो पल्स वेव जनरली यूज़ करते हैं। सी एफ ब्लड का फ्लो देखने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं कि अगर ब्लड का फ्लो कैसा है ये आपको सी एफ से अच्छी तरह से पता चल जाएगा। ब्राइट मोड हम टू डी इमेजेस लेने के लिए यूज़ करते हैं। अब चलते हैं मशीन को शुरू करते हैं। मशीन का पहले ओ एस बूट होता है, उसके बाद वो डायरेक्ट जो है अल्ट्रासाउंड का सॉफ्टवेयर है उसको चलाता है। फिर आपको डायरेक्ट जैसे probe से अल्ट्रासाउंड के इमेजेस आपको मिल पाते हैं। कुछ इस प्रकार से मिलेगा आपको इमेजेस। ये फुल ओवरव्यू ऊपर से।
ये लेफ्ट में देख सकते हैं कि एक एनिमेशन थ्रू भी आपको बताया जाता है कि probe कहाँ पर रखने से आपको कैसा इमेज मिलेगा। इसका थोड़ा सा असिस्टेंस मिल जाता है आपको। इसमें अलग अलग प्रोब्स है जिसमें अलग अलग चीज़ के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये है कॉन्वेक्स probe. जैसा अल्ट्रासाउंड का यूज़ है उस हिसाब से जो उसका स्ट्रक्चर है उस हिसाब से अलग अलग स्ट्रक्चर्स है probe के। ये है टीवीएस probe, ट्रांसवजाइनल probe. इसका भी स्ट्रक्चर जहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं उस हिसाब से इसका स्ट्रक्चर है और सामने के जो क्रिस्टल्स है अल्ट्रासाउंड वो भी उस हिसाब से ओरिएंटेड है। अब हम देखेंगे इको का probe. इसके सामने का जो पोर्शन है वो कुछ इस तरह से बनाया गया है कि दो रिब केज के बीच में जो डिस्टेंस है उसके बीच में से जो है अल्ट्रासाउंड का जो वेव्स है वो ट्रेवल कर सके, इस हिसाब से वो बनाया गया है। अभी देखिए पीडियाट्रिक वाला का इससे भी छोटा सा है क्रॉस सेक्शन एरिया, जो अपना जो सामने स्क्वायर टाइप का एरिया देख सकते हैं क्रिस्टल्स का। ये लीनियर probe है, मेनली सुपरफिशियल टिश्यूज को देखने के लिए हम यूज करते हैं। ये भी एक लीनियर probe है जो कि सर्जरी के इसमें यूज होता है। इसका शेप और साइज काफी हैंडी बनाया गया है। इसके फ्रंट पोर्शन में जो कि अल्ट्रासाउंड क्रिस्टल्स लगे हैं।